नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में मंदिर खोलने की मिली अनुमति, कक्षा छः से ऊपर के सभी स्कूल भी खुलेंगे। झारखंड के सभी मंदिरों समेत तमाम धार्मिक स्थल खोलने के निर्देश दे दिए गए हैं। इसके अलावा राज्य में कक्षा छः से ऊपर के सभी क्लासों में पढ़ाई नियमित होगी। मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में यह निर्णय लिया गया। सभी कॉलेज भी नियमित रूप से खुलेंगे। इसके अलावा रेस्टोरेंट रात के ग्यारह बजे तक खुले रह सकते हैं। बता दें, मंगलवार को मुख्यमंत्री ने मंत्री और विभागीय सचिवों के साथ आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक की। इसमें बड़े मंदिरों में एक घंटा में सौ लोगों को प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। इसके अलावा छोटे मंदिरों में पचास लोगों को जाने की अनुमति होगी। मौसम केंद्र के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि चक्रवात का केंद्र उड़ीसा है। इस कारण संताल और कोल्हान के साथ साथ पूरे राज्य में इसका व्यापक असर रहा है। उन्होंने कहा है कि बुधवार से चक्रवात का असर कम हो जाएगा। चक्रवात के कारण सबसे अधिक चाईबासा के जगन्नाथपुर में करीब सत्तर मिलीमीटर बारिश हुई। बता दें, बंगाल की खाड़ी में ए आए चक्रवात का असर पूरे झारखंड पर पड़ा है। चक्रवात के कारण राज्य के सभी जिलों में बारिश हो रही है। मुख्यमंत्री से मांग, अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने वाले सरकारी शिक्षक को करे बर्खास्त। Private school and children welfare association ने मुख्यमंत्री hemant Soren से मांग की है कि सरकारी शिक्षकों के लिए अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाना अनिवार्य किया जाए, ताकि उनकी सेवा शर्तों में भी यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि शिक्षक अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में ही पढ़ाएंगे। पासवान ने मांग किया है कि शिक्षक जिस स्कूल में पदस्थापित हो उनके बच्चे उसी स्कूल में पढ़े, अन्यथा उन्हें बर्खास्त किया जाए। पासवान ने प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने कहा कि पासवा की ओर से जिला अध्यक्षों और प्रखंड अध्यक्षों के माध्यम से अभिभावकों को जोड़कर उड़न दस्ता तैयार किया गया है। यह दस्ता शिक्षकों की पोल खोलने का काम करेगा। झारखंड सरकार ने दुर्गा पूजा को लेकर जारी किया दिशा निर्देश। झारखंड सरकार ने दुर्गा पूजा को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके अलावा मंदिरों और अन्य धार्मिक स्थलों में श्रद्धालुओं के जाने की अनुमति भी दे दी गई है। बता दें, आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक में यह निर्देश जारी किया गया कि दुर्गा पूजा पंडाल के निर्माण की अनुमति दी गई। पंडाल में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर रोक रहेगी। पंडाल में एक समय में क्षमता का पचास प्रतिशत या पच्चीस से अधिक व्यक्ति जो कम हो के एकत्रित होने पर रोक रहेगी। मेला आयोजन प्रतिबंधित रहेगा। मूर्ति की अधिकतम ऊंचाई पाँच फीट होगी। कोई तोरण या स्वागत द्वार नहीं बनेगा। पंडाल किसी थीम पर आधारित नहीं होगा। पंडाल तीन तरफ से घेरा जाएगा। वहीं भोग वितरण नहीं किया जाएगा। पूजा समिति द्वारा आमंत्रण पत्र नहीं वितरित किया जाएगा।
बाबा मंदिर खोलने की खुशी में झूम उठे देवघरवासी। बाबा बैद्यनाथ मंदिर में ई पास लेकर एक घंटे में 100 लोगों को पूजा कराने के सरकार के फैसले की खबर आते ही पूरा देवघर खुशी से झूम उठा। खुशी की लहर इतनी तेज थी कि मानो शांत चित्त में किसी ने पूजा का शंख फूंक दिया हो। मगही और भोजपुरी पर हेमंत सोरेन के बयान से विवाद शुरू। झारखंड में अब बोली पर विवाद शुरू हो गया है। बता दें, मगही और भोजपुरी पर राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विवादास्पद बयान के बाद झारखंड ही नहीं, पड़ोसी राज्य बिहार में भी यह मामला तूल पकड़ने लगा है। हेमंत सोरेन के बयान का विपक्षी दलों ने जोरदार विरोध करना शुरू कर दिया है। उल्लेखनीय है कि हेमंत सोरेन ने एक मीडिया संस्थान को दिए इंटरव्यू में कहा, जनजातीय समाज ने झारखंड अलग राज्य की जो लड़ाई लड़ी है वह अपनी क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा की बदौलत लड़ी है, न कि भोजपुरी और हिंदी की बदौलत। झारखंड में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना लागू करने को तेज होगा प्रचार प्रसार। झारखंड खाद्य आयोग में मंगलवार को एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना के झारखंड में सफल क्रियान्वयन को लेकर विचार विमर्श हुआ। बैठक में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना का झारखंड में गांव-गांव तक प्रचार प्रसार के तरीकों पर चर्चा की गई। साथ ही इस योजना को लागू होने पर डीलरों और लाभुकों के संभावित सवाल और उसके जवाब पर भी चर्चा हुई। झारखंड के सभी उपायुक्तों को अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों की जांच का आदेश। पीसी एंड पीएनडीटी पर्यवेक्षण बोर्ड की बैठक स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में आईपीएच सभागार नामकुम में आयोजित की गई। स्वास्थ्य मंत्री ने सभी जिलों के डीसी को टीम गठित कर अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों की सघन जांच करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि राज्य में पीसी एंड पीएनडीटी कानून को कड़ाई से पालन करवाना है, इससे कन्या भ्रूण हत्या को रोकने में सफलता मिलेगी। लाइट हाउस प्रोजेक्ट के लिए आवेदन जमा करने की आज आखिरी तारीख। रांची नगर निगम धुरवा के आनी में लाइट हाउस प्रोजेक्ट के तहत 1008 फ्लैटों का निर्माण किया जा रहा है। बता दें, फ्लैट का आवंटन शहरवासियों के बीच लॉटरी से कराने के लिए नगर निगम द्वारा पिछले तीन माह से लोगों से आवेदन लिए जा रहे हैं, जिसकी मियाद 15 सितंबर को समाप्त हो रही है। इसके बाद किसी प्रकार का आवेदन नहीं लिया जाएगा। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 117 है। भारत में सत्ताईस हज़ार चार सौ सतासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख चौवालीस हज़ार चार सौ उनचास है। टाटा स्टील में ट्रेनिंग के लिए बहाली। टाटा स्टील की ओर से डिप्लोमा आईटीआई पास अभ्यर्थियों के लिए टेक्निकल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए बहाली निकाली गई है। इसके लिए 15 सितंबर 2021 तक आवेदन किया जा सकता है। इसमें चयनित अभ्यर्थी को एक साल की ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके साथ ही उन्हें स्टाइपेंड भी दिया जाएगा। आपको बता दें कि बहाली सिर्फ ट्रेनिंग के लिए है, इसमें महिलाओं को प्राथमिकता मिलेगी। टाटा स्टील में ट्रेनिंग के लिए न्यूनतम सत्तर प्रतिशत अंकों के साथ आईटीआई या एनटीसी पास होना चाहिए।
अब एक क्लिक पर दरवाजे पर होगी एम्बुलेंस। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट लॉन्च करने की तैयारी में है। इसके तहत बीमार लोगों को जल्द से जल्द अस्पताल पहुंचाने की व्यवस्था की जाएगी। सरकार ओला उबर कैब की तरह ऐप बेस्ड एंबुलेंस सेवा शुरू करने का प्लान कर रही है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग को कोरोना काल में एंबुलेंस चालकों द्वारा जरूरतमंदों से अधिक पैसे की वसूली किए जाने की शिकायत मिली थी। इसके बाद इस दिशा में सरकार जुट गई है। इसका नाम जीवन दूत 108 इमरजेंसी मेडिकल एंबुलेंस सेवा दिया गया है। सिमडेगा में ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप। झारखंड के सिमडेगा में अगले महीने ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप होगी। इसका उद्घाटन 20 अक्टूबर को होगा और समापन 30 अक्टूबर को होगा। बता दें, सोमवार को हॉकी टीम ने इस चैंपियनशिप के नई तिथियों की घोषणा की। जूनियर राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप में देश भर की कुल 31 टीमों की 650 से अधिक खिलाड़ी भाग लेंगे। वहीं सब जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप के लिए सिमडेगा में झारखंड टीम का कैंप भी शुरू हो गया है। वायु प्रदूषण रोकने के लिए सरकार अपनाएगी गोरखपुर मॉडल। झारखंड के बड़े शहरों में वायु प्रदूषण रोकने और हवा का गुणवत्ता सुधारने के लिए राज्य सरकार गोरखपुर मॉडल अपना सकती है। बता दें, झारखंड राज्य शहरी अभिकरण इसके लिए गोरखपुर शहर के लिए बने माइक्रो प्लान का अध्ययन कर रहा है। इसे राज्य के तीन शहरों धनबाद, रांची और जमशेदपुर में लागू किया जाएगा। तीनों शहरों की हवा गुणवत्तापूर्ण बनाने के लिए पूर्व में तैयार किए गए माइक्रो एक्शन प्लान को रिवाइज किया जाएगा। झारखंड के किसानों की आमदनी सबसे कम अड़तालीस सौ पंचानवे रुपया ही कमाते हैं प्रति माह। झारखंड के किसान परिवारों की औसत आमदनी प्रति माह सिर्फ अड़तालीस सौ पंचानवे रुपया ही है। वहीं सभी स्रोतों से प्राप्त किसान परिवार की इस कुल आमदनी में फसल से होने वाली आमदनी सिर्फ ग्यारह सौ दो रुपये शामिल है। साथ ही मजदूरी के सत्ताईस सौ तिरासी रुपये, लीज पर खेत से चौबीस रुपये की आमदनी, वहीं पशुधन से आठ सौ सत्ताईस रुपये व गैर कृषि कार्य से होने वाली एक सौ अंठावन रुपये की आमदनी भी कुल आय में शामिल हैं। दुमका में क्यू कॉम्प्लेक्स निर्माण पर उठे सवाल। दुमका के बासुकीनाथ मंदिर क्यू कॉम्प्लेक्स निर्माण डीपीआर के तय मानकों के अनुसार नहीं किया गया। बता दें, सही तरीके से काम नहीं होने पर स्थानीय लोगों ने सवाल उठाया है। लोगों के अनुसार इसके निर्माण में गुणवत्ता का भी ध्यान नहीं रखा गया। दस पॉइंट सात आठ करोड़ की लागत से जुड़को द्वारा निर्माण कराया जा रहा है। अधूरे निर्माण कर ठेकेदार भवन को हैंड ओवर करने की तैयारी में जुट गया है।
एचईसी को बंद नहीं होने देगा भारतीय मजदूर संघ। भारतीय मजदूर संघ यानी बीएमएस के राष्ट्रीय संगठन मंत्री बी सुरेंद्र ने कहा कि एचईसी को कभी बंद नहीं होने दिया जाएगा। इसके पुनर्निर्माण एवं उत्थान के लिए संगठन लगातार केंद्र सरकार से बातचीत कर रही है। केंद्र सरकार के अधिकारियों से भी बातचीत हुई है। भारी उद्योग मंत्रालय के सचिव का दौरा बीएमएस के प्रयास के कारण ही हुआ है। बीएमएस ही एकमात्र ऐसा संगठन है जिसने समान काम के लिए समान वेतन एवं न्यूनतम मजदूरी लागू करने के लिए प्रखरता से लड़ाई लड़ी। वे मंगलवार को रांची के धुरवा स्थित सरस्वती विद्या मंदिर के सभागार में एचईसी एवं दूसरी कंपनियों से जुड़े लोगों को संबोधित कर रहे थे। सेवानिवृत्त शिक्षकों के लिए अब हर महीने की पंद्रह तारीख को पेंशन अदालत। झारखंड में अब शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मियों को सेवानिवृत्त लाभ लेने के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी या जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालयों का चक्कर लगाना नहीं पड़ेगा, उन्हें समय पर इसका लाभ मिलेगा। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने सेवानिवृत्त होने वाले शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मियों को सभी प्रकार के लाभ समय पर सुनिश्चित कराने के लिए प्रत्येक माह की पंद्रह तारीख को पेंशन अदालत लगाने का आदेश दिया है। बकोरिया मुठभेड़ की जांच को पलामू में सीबीआई की टीम। झारखंड के पलामू के सतबरवा स्थित बकोरिया में 8 जून 2015 को कथित मुठभेड़ में मारे गए 12 लोगों की जांच कर रही सीबीआई की टीम पलामू में है। बता दें, अब सीबीआई के संयुक्त निदेशक स्तर के अधिकारी भी पलामू जाने वाले हैं, जो घटनास्थल का दौरा करेंगे। बताया जा रहा है कि सीबीआई ने इस बहुचर्चित मुठभेड़ के मामले में 350 से अधिक लोगों का बयान ले लिया है। इस मुठभेड़ की जांच लगभग पूरी हो चुकी है। कुछ बड़े अधिकारियों का बयान लिया जाना शेष है। इसके बाद सीबीआई इस मामले में आरोप पत्र दाखिल करेगी। झारखंड कैबिनेट में सत्रह प्रस्ताव स्वीकृत, गिरिडीह बनेगा सोलर सिटी। झारखंड कैबिनेट की बैठक मंगलवार को प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में हुई। इस बैठक में सत्रह प्रस्तावों को स्वीकृति मिली है। सरकार कोविड काल में शराब बिक्री नहीं होने से टैक्स में छूट देगी। इसके साथ ही खनन क्षेत्र में सड़कों पर चलने वाले वाहनों को टोल टैक्स देना होगा। इससे सरकार को 700 करोड़ की आमदनी होगी। वहीं गिरिडीह सोलर सिटी बनेगा। बता दें, पारसनाथ पर्यटन स्थल होने के कारण गिरिडीह को सोलर सिटी बनाया जाएगा। सोलर सिटी बनाने के बाद गिरिडीह जिले के लोग अपने घरों में बिजली से जुड़े कार्य के लिए सोलर पावर का उपयोग करेंगे। यह कार्य जिरेडा द्वारा क्रियान्वयन किया जाएगा। बता दें, गिरिडीह में कुल उनतीस हज़ार आठ सौ अंठावन विद्युत कनेक्शन है। इसकी कुल क्षमता इकतालीस मेगावाट है।
वन धन विकास केंद्र के संचालन के लिए प्रशिक्षण। रांची उपायुक्त छवि रंजन ने वन धन विकास केंद्र के संचालन के लिए सभी सदस्यों को आईआईएम रांची द्वारा चलाए जा रहे प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण दिलाना सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही उन्हें इमली की चटनी, अचार एवं कैंडी आदि के प्रोडक्शन, ब्रांडिंग, पैकेजिंग कर न्यूनतम समर्थित मूल्य में बेहतर बिक्री के लिए ट्राइफेड से समन्वय स्थापित करने का निर्देश दिया है। झारखंड के हर प्रखंड में बनेगा मनरेगा पार्क। झारखंड राज्य के प्रत्येक प्रखंड में मनरेगा पार्क का निर्माण किया जाएगा। इस पार्क में मनरेगा के अंतर्गत संचालित होने वाली सभी योजनाओं का समावेश होगा। लगभग 30 से 40 एकड़ में यह पार्क न सिर्फ प्रखंड विशेष में अस्थायी परिसंपत्तियों का सृजन करेगा, बल्कि संबंधित प्रखंड में रोजगार मांगने वाले श्रमिकों को रोजगार की गारंटी भी सुनिश्चित करेगा। वहीं मनरेगा पार्क का प्रयोग करने वाला झारखंड पहला प्रदेश भी होगा। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव द्वारा सरकारी शिक्षकों के विरोध दिए बयान के खिलाफ प्रारंभिक शिक्षकों ने मंगलवार को काला बिला लगाकर राज्यव्यापी विरोध किया। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ, झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ और जेपीएससी प्राथमिक शिक्षक संघ के आह्वान पर झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव द्वारा सरकारी शिक्षकों पर दिए गए बयान से आहत प्रदेश के प्रारंभिक शिक्षकों ने राज्यव्यापी काला बिला लगाकर विरोध प्रकट किया। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की मौत मामले में गिरफ्तार ऑटो चालक लखन वर्मा एवं उसके सहयोगी राहुल वर्मा से सीबीआई फिर पूछताछ करेगी। बता दें, सीबीआई क्राइम ब्रांच दिल्ली की टीम ने इस संबंध में एसडीजेएम की अदालत में आवेदन दिया है। हालांकि अदालत द्वारा सीबीआई के उस आवेदन पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। झारखंड के 22 जिलों में ई एफआईआर थाने की मंजूरी। झारखंड के 22 जिलों के थानों में अब ऑनलाइन शिकायत दर्ज होगी। इसके लिए ई एफआईआर की स्वीकृति झारखंड कैबिनेट की बैठक में मिली है। बता दें, घर बैठे ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने के लिए आपको समाधान पोर्टल पर लॉगिन कर आवेदन देना होगा। इसके लिए डिजिटल सिग्नेचर के माध्यम से आवेदन देना होगा। इस पोर्टल के माध्यम से वाहन चोरी, संपत्ति चोरी, सेंधमारी, नाबालिगों की गुमशुदगी समेत अन्य शिकायत दर्ज करा सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक।